हाय गाइस, कैसे हैं आप? Welcome to my channel PISNS। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक हेल्पफुल वीडियो जिसकी सहायता से आप अपने कोलेस्ट्रॉल को 5 ही दिन में कम कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे मिलती है इंस्पिरेशन आप लोगों के लिए नई नई वीडियोस बनाने की। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए मैं आज आपको कुछ होम रेमेडीज़ बताऊंगी, कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन बताऊंगी, काढ़ा बताऊंगी, जिससे कि आप अपने कोलेस्ट्रॉल को 5 ही दिन में कम कर पाएंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगी कि कोलेस्ट्रॉल होता क्या है। देखिए, कोलेस्ट्रॉल एक मोम जैसा पदार्थ होता है जो कि हमारे शरीर के हर एक हिस्से में पाया जाता है और ये लीवर के द्वारा उत्पन्न होता है। इसकी ज़रूरत सेल्स और हार्मोन्स को एक्टिवेट करने में या फिर बनाने में काम आता है। ये प्रोटीन के साथ मिलकर के लिपोप्रोटीन बनाता है जो कि खून को ब्लड वेसल्स में जमने से रोकता है। तो इसलिए कोलेस्ट्रॉल ज़रूरी होता है हमारे शरीर के लिए। लेकिन जब ये कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है हमारे शरीर में, यानी कि कोलेस्ट्रॉल की मात्रा जब हमारे शरीर में बढ़ जाती है, तब ये हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। यानी कि जब हमारे शरीर में LDL बढ़ जाता है और HDL कम हो जाता है तो शरीर में कई सारे नुकसान होने लगते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा दिल को नुकसान होता है। इसी नुकसान से बचने के लिए आप लोगों के लिए कुछ होम रेमेडीज़ लेके आई हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप सुबह उठते ही लौकी का जूस पियेंगे। लौकी के जूस में ना तो आपको मीठा डालना है और ना ही आपको नमक डालना है। दूसरी चीज़, इससे आपका कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें कि जो लौकी का जूस आप पियेंगे वो लौकी कड़वी नहीं होनी चाहिए। आप अपने खाने में जो आप अनाज इस्तेमाल करते हैं वो उस अनाज में आप चना और रागी दोनों चीज़ मिला लें। इससे क्या होगा, जो आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ गई है वो नॉर्मल होने लगेगी। तीसरी चीज़ क्या है कि आपको योगा व्यायाम डेली करना है और इस जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो उस समय में कपाल भारती और अनुलोम विलोम ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण योगा हैं। इससे आपके कोलेस्ट्रॉल में कमी आती है, जो LDL है वो कम होने लगता है।
तीसरी चीज़ है लहसुन। देखिए लहसुन आप कैसे खाएंगे, सुबह 2 कली लेंगे लहसुन की, उसे पीस लेंगे और यदि आप दांतों से चबाकर खा सकते हैं तो दांतों से चबा के खा सकते हैं, ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए। इससे क्या होता है कि ये हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें प्लाक जमा होने से रोकता है, तो इससे भी जो बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की मात्रा होती है वो शरीर में कम हो जाती है। तीसरी चीज़ है ओट्स। देखिए ओट्स आप अपने नाश्ते में शामिल कर सकते हैं क्योंकि इसमें बीटा ग्लूकेन होता है जो कि LDL को कम करता है और हमारी आंतों की सफाई करने के काम आता है। इससे हमें कब्ज नहीं होती और अगर कब्ज नहीं होगी तो LDL अपने आप ही कम हो जाएगा। चौथी चीज़ है बीन्स। देखिए आप अपने खाने में बीन्स इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे भी आपका LDL कम होगा। लेकिन अगर आपको किडनी की परेशानी है तो आप बीन्स का इस्तेमाल ना करें। पांचवी चीज़ है जैतून का तेल। देखिए जैतून के तेल में मोनोसैचुरेटेड फैटी एसिड होता है जो कि LDL को कम करने के काम आता है। आप अपनी डाइट में अखरोट और बादाम की गिरी शामिल कर सकते हैं। ये आप 5 से 10 गिरी तक ले सकते हैं, लेकिन यदि आपका शारीरिक श्रम कम है तो इनकी मात्रा कम लें क्योंकि इससे फैट भी बढ़ता है। यदि आप इन्हें गर्मियों में इस्तेमाल कर रहे हैं तो इन्हें भिगोकर इस्तेमाल करें क्योंकि ये तासीर में गर्म। नेक्स्ट है पालक। आप अपनी डाइट में पालक को भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें ल्यूटेन होता है। हरी पत्तेदार सब्जियों में ल्यूटेन की मात्रा अच्छी होती है जो कि LDL को कम करने के काम आती है। एक शोध के अनुसार ये पता लगा है कि रोज़ यदि ताज़ा पालक खाया जाए तो हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं उनको प्रदान करता है और हमारी ब्लड वेसल्स में प्लाक को जमा नहीं होने देता है। नेक्स्ट है नींबू। देखिए यदि आप खट्टे पदार्थ खाते हैं जैसे कि नींबू या लस्सी, टमाटर, संतरा, इस तरह की चीज़ें खाते हैं तो भी आप जो आपका बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल है वो कम होता है। खट्टे पदार्थ खाने से शरीर में जो LDL बन रहा है, ज़्यादा मात्रा में LDL बन रहा है, वो कम होने लगता है और गुड कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होने लगता है। तो इससे क्या होगा, इससे आपकी जो दिल की समस्याएं हैं वो धीरे धीरे करके कम हो जाएंगी। अब मैं आपको बताती हूँ काढ़ा, जो कि आप पूरे दिन में एक बार ले सकते हैं और कभी भी ले सकते हैं। इसमें आप क्या करेंगे, 2 ग्लास पानी लेंगे, उसमें आधा इंच का अदरक का टुकड़ा डालेंगे, और उसमें थोड़ी सी दालचीनी डालेंगे और उसे अच्छे से उबालेंगे। और उबालने के बाद इतना उबालना है आपको कि वो आधा ग्लास रह जाए, लेकिन ध्यान रखें कि इसे सिल्वर के बर्तन में ना उबाल करके स्टील के बर्तन में उबालना है और ढककर उबालना है। जब ये आधा ग्लास रह जाए तब इसे ठंडा करके इसमें नींबू निचोड़कर और इसे घूंट घूंट करके पिएं। इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल काफ़ी सही हो जाएगा, आपका बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा। ये देखिए, ये सारी चीज़ें तो आप इस्तेमाल करेंगे ही, साथ में आप त्रिफलावटी और मेदोहरवटी ये दोनों भी इस्तेमाल करेंगे। मेदोहरवटी की एक गोली और त्रिफलावटी की एक गोली सुबह खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ लेंगे। इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल नॉर्मल हो जाएगा। ऐसे ही रात को आपको ये दवाई लेनी है, एक गोली त्रिफलावटी और एक गोली मेदोहरवटी। इससे आपकी कोलेस्ट्रॉल की जो मात्रा है वो कम होगी, HDL level कम होगा।